वीकेंड के वार पे सलमान खान ने लगाई है प्रियंका चहार चौदरी की क्लास भई इस हफते जो है साजिद और अर्चना की धमासा लड़ाई रही पर उसके बीच में भी जो है सलमान खान ने प्रियंका का मुद्दा निकाल लिया है चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि भई आखिर कार सलमान खान ने प्रियंका का क्या मुद्दा निकाला है और क्या बाते बोली है पूरी अपडेट जानने के बाद आप लोग कमेंड बॉक्स में मुझे ये चीज़ बताए कि भई जो मुद्दा उठाया है वो आपकी नजर में सही है या गलत है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए बैल लाइकिन को दबाईए इस वीडियो को लाइक कीजिए शर कीजिए तो गैस प्रेंका जहार चौधरी को काफे ज़्यादा डांट लगाते हुए फटकार लगाते हुए नजर आ रहे हैं जहांपर साजीद और अर्चना का मुद्दा उठाया गया है दोनों को अलग लग चेयर पे बिठाया गया है पूछा गया है कौन किसकी तरफ है वहीं पर प्रेंका की क्लास लगाते हुए नजर आए कि भई आप जो है ना इधर है ना उधर है आप जो है ऐसी सब चीजे करती हैं और नेशनल टीवी पे अपने आपको सही दिखाने के चक्कर में आप अपनी दोस्त की बली चड़ा रही है क्या आचना आपकी दोस्त नहीं है जहां पर प्रेंका बोलती है कि ये मुझे खुद इतनी साथ बुरा भला बोलती है जब मैं इसका स्टैंड लू तो मैं कैसे इसका स्टैंड लू बुरा भला मुझे बोलती है ती सब बाते बोलती है मुझे नाली वाली औरत बोलती है ऐ नहाँ बर प्रयांका की बाद सुनने के बाद सल्मान खान ने बोला कि नैशनल टीवी पे आप बदी चड़ा रही है अपनी दोस्त की अपनी आपको अच्छा दिखाने के चक्कर में ये बाद ही जो है सल्मान खान बोलते हुए नजर आई है कि आप लोगों को लगता है कि भ अगर असलेत में वो किसी के मूँ पे बोल रही है तब तुम अपना पासा पलट लेती हो तब तुम अर्चना के साथ खड़ी नहीं होती हो और अर्चना की उस बात पे तुम हस्ती नहीं हो तुम उसका स्टैंड नहीं लेती हो हाला कि काफे सारी बाते हुई है तो क्या आप लोगों को लगता है कि सुल्मान खान ने जो मुद्धा उठाया है इस बार प्रियांका का वो सही है इसी के साथ मैं लेते हुँ जादन नमस्का